हे गाईज वेलकम बैक तो माई चैनल तो आज हम बहुत ही इंस्टेंट और चटपटा सा हरी मिर्ष का आचार बनाएंगे इसलिए यहां पर में लूँगी कुछ फ्रेश हरी मिर्षे तो हरी मिर्षों को आप इस तरीके से बीच में से चीरा लगा दे और हरी मिर्ष अगर बह थोड़ी सी कम हल्दी में डाल दूगी और इन सभी चीजों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि नमक और हल्दी जो है अच्छे से हरी मिर्षों में कोट हो जाए हरी मिर्ष की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या जादा ले सकते हैं जितनी भी आपको बन कर दिया है और अब हम इनको अच्छे से हाथों से भी मिक्स कर देंगे ताकि नमक और हल्दी और भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और इसको तीस मिनट के लिए छोड़ देंगे और यह देखे गाइस यहां पर मिर पास दो सी तीन चमश काली सरसों है यह आप चाहे तो पीली भी ले सकते हैं और इसको मैं बहुत अच्छे से पीस दूँगी और आदे खंटे के बाद आप देख सकते हैं कि हरी मिर जो है बहुत अच्छे से मेरिनेट हो चुकी है इसमें नमक और हल्दी बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब मैं इसमें आड़ कर लगभग 2-3 चमच में इसमें आड़ कर दूँगी तो आप कोई सी भी सरसो ले सकते हैं पीली बली या फिर काली बली सरसो ले ले तो इस तरीके से सरसो को भी हम बहुत अच्छे से हारी मिर्श के साथ मिक्स कर देंगे और अच्छे से इसको हम मिर्श के साथ कोट कर देंगे तो गाइस यह वला जो अचार है यह बहुत ही इंस्टेंट है और फटा-फट से बनता है आप इसको 7-8 घंटे के लिए बाहर छोड़ दें इसके बाद आप इसको फ्रिज में रखकर लगभग 7-8 देनों के लिए बहुत ही टेस्टी बनता है तो गाइस जो काली सर्सों है वह बहुत अच्छे से इसमें कोट हो गई है अब इसमें डालूगी लगभग 2 चममच नीबू का रस तो फ्रेश लेमन ले और उसको जूस निकाल कर इसमें डाल दें लगभग 2 चममच और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे हरी मिर्च के साथ तो हमारा हरी मिर्च का इंस्टेंट अचार बिल्कुल डेडी है आप इसको प्रांठों के साथ या फिर सब्जी के साथ इंजॉय करें बहुत ही टीस्टी लगता है और इस तरीके से आप इस मिर्च को बना कर फ्रिज में रखें और 7-8 दिनों तक आप इ साथ बंढे भनता है तो इसको में निकाल दोगी तो आप कोशेश करें कि अचार को आप किसी कांच के बाल में आ या फिर कांच के बाल में ही निकाल क कर रखे. तो इस तरीके से आप इस फ governments के इंस्टेंट आचार को सुर् завис a करें और बनाएं झायें और इंजॉय करें तो अगली बार मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक क्यार बाई